अब उस सियासी दस्तक की बात करना जरूरी है जिसकी पिच 2024 के चुनाओं के लिए धीरे धीरे सेक्ट होती जा रही है मुद्दा है सनातन वाली सियासत विवाज जो दक्षण से शुरू हुआ उत्तर में बढ़ा अब लोग सभा में कॉंग्रिस के नेता अधीर रंजन चौधरी बीजेपी पर सवाल उठाते है कहते हैं बीजेपी ही उत्तर और दक्षण में खाई बढ़ी कर रही है लेकिन इस बात का जवाब नहीं दे पाते कि इंडिया घटबंधन के साथ ही नेताओं के सनातन के خिलाफ भड़काने वाले बयानों पर रोग क्यूं नहीं लगवाते हैं सुनिया जी भाजपा की ओर से हम आपको साफ साफ बताना चाहते हैं आपके गड़बंधन के बारे में हम सनातन का अपमान नहीं सहेगा हिंदुस्तान हिंदु आस्था का अपमान नहीं सहेगा हिंदुस्तान और अब तो इसको हम गाउं गाउं पहुंचाएंगे अच्छा है सोनिया जी आपने एजेंडा सेट कर दिया है अपने मित्रों और चेलों के साथ एजेंडा सेट सनातन परवार का जवाब लक्ष भीता है सोनिया गांधी राहुल गांधी से जवाब मागना आक्रमन की धार भीता है चुनावी राज्य में आक्रामक दीरे दीरे भाकी राज्यों में तेजी लाना वजह भीता है इंडिया गठबंदन के सदस से डीमके का लगातार सनातन धर्म परविवादित बयान कॉंग्रेस पल्ला जारती है इंडिया गठबंदन में शामिल डीमके के नेतारोज नया बयान लेकर आते हैं सनातन धर्म की तुल्ना पहले डेंगु मलेरिया सेखी फिर एट सेखी नया वर्जन बिवाद का लाने वालों को सुनिए इंडिया एंगद उर सनाधन दें कुल्वेग एदिर्पाह उर्वाक अपटिरिक्टिर कूट्टनिधान इंडिया इंगल कुल करुट्टु वेरुबाड़ कलाम आल इंद सनाधन अथे इदिर्के वेंडिमन बिदिले यारुक्कुम एंद वेरुवट्ट करुटु मिल्लें कॉंग्रेस केजरिवाल और मंता बनर जी बयानों से किनारा कर चुके हैं बीजेपी कॉंग्रेस को सेंटर मिलाकर कहती है गठ बंदन के लिए गप गप और सनातन परवार के बाद हमको इन में मत गिनिये वाला डालोग नहीं चलेगा दवाब देंगे की खामोश रहेंगे जितना आप खामोश रहेंगे उतना ही देश को असपश्ट होगा कि सनातन का विरोध आपके गठ बंदन के एजंडा का एक कॉंवन मिनमन प्रोग्राम है एंडिये को 2014 में 43 प्रतिशत हिंदू वोट मिला 2019 में एंडिये के खाते में हिंदू वोट बढ़कर 52 प्रतिशत हुआ 296 सीटों पर देश में 47 से 70 फीज़दी तक हिंदू वोट बीजेपी ने हासिल किया है यही बज़ा है स्टैंट साफ करने को कहती है तब चुनावी राज यरायस्थान में अगंद है हमें उन सब हमारे पूर्वचों की जिनोंने चाहे वह मारा या सूरज में लोगे को देखे हैं जाए वीर दुर्गदास होंगे यह मारा प्रता पे हम सब को उनकी सोगंद उठा करके खड़े होना पड़े गा यह मैं सनातन पर हमना करने वालों को बर्दास्था नहीं करें हम अंको उखाड़ कर पेक दो चुनाती के साथ में खड़ा होना पड़ेगा इंडिया गठवंदन की को़डिनेशन कमेटी के सामने अब यही पहली चुनौती आचुकी है सनातन विवाद को आगे बढ़ने से कैसे रोका जाए